किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम सरसों के भाव को लेकर बात करेंगे, यानी कि आने वाले समय में सरसों का भाव क्या रह सकता है, सरसों को रोकना चाहिए या बेचना चाहिए, सरसों के भाव से संबंधित क्या जानकारियां निकल कर आ रही है, सरसों का भाव 8000 तक कब तक जा सकता है। इस वीडियो में हम सरसों की तेज़ी मंदी रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास ही में घंटी के निशान को ज़रूर दबाइए, जिससे हम जब भी नया वीडियो अपलोड करें तुरंत आपको जानकारी मिल जाए। किसान भाइयों, सरसों के भाव की बात करें तो सरसों का भाव छः हज़ार से साढ़े छः हज़ार, छः हज़ार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल, कुछ मंडियों में सात हज़ार के आसपास भी सरसों का भाव देखने को मिल रहा है। जैसा कि सभी का अनुमान था कि इस साल सरसों का उत्पादन और सरसों की बुआई काफ़ी ज़्यादा होने का अनुमान है, जिससे मंडियों में सरसों की आवक ज़्यादा होगी और सरसों का भाव काफ़ी कम हो जाएगा। सरसों की आवक तो ज़्यादा हो रही है, लेकिन जो सरसों का भाव है उसमें ज़्यादा गिरावट अभी नहीं आई है। यूक्रेन और रूस के चलते खाद्यान्न तिलहनी तेलों में भारी तेज़ी देखने को मिल रही है। सोयाबीन की तेलों की डिमांड बढ़ रही है, जिसका असर सरसों के बाज़ार पर पड़ा है और सरसों के बाज़ार में भी लगातार उछाल देखने को मिला है। सरसों के भाव की बात करें तो अभी जो सरसों का भाव चल रहा है वो काफ़ी शानदार भाव चल रहा है, लेकिन इसमें किसान भाई भ्रमित हो रहे हैं कि वो सरसों का भंडारण करें या सरसों को इस भाव में बेच दें। वैसे तो किसान भाइयों, यह निर्णय आपको स्वयं के विवेक से लेना चाहिए। इस वीडियो में मैं केवल आपको आंकड़ों के अनुसार जानकारी दे रहा हूँ। किसी भी चीज़ का पूरा पूरा अनुमान लगाना काफ़ी मुश्किल है, तो आप कोई भी निर्णय अपने विवेक से लीजिएगा। किसान भाइयों, सरसों का भाव जो चल रहा है उसमें न तो ज़्यादा मंदी आ रही है और न ही ज़्यादा तेज़ी, एक समान भाव देखने को मिल रहा है। लेकिन किसान भाइयों के लिए यहाँ पर अच्छी खबर ये है कि जो सरसों की आवक है वो काफ़ी ज़्यादा हो रही है, जिससे भी जो बाज़ार है उसमें गिरावट की बजाय हल्की तेज़ी बन रही है। आगे भाव की बात करें तो किसान भाइयों, आने वाले समय में सरसों का बम्पर उत्पादन होने का अनुमान है, जिस कारण सरसों की आवकें भी बम्पर हो सकती है। अभी किसान भाई स्टॉक भी करने की सोच रहे हैं। अगर भाव में थोड़ी तेज़ी आती है तो इससे सरसों की आवक ज़ोरदार हो सकती है। किसान भाइयों, सीधे स्पष्ट तौर पर बात करें तो अभी जो यूक्रेन और रूस का युद्ध चल रहा है, जिसके चलते खाद्यान्न तेलों में बढ़ोतरी हो रही है। अगर वहां पर कोई समझौता हो जाता है और खाद्यान्न तेलों का आयात निर्यात एक्सपोर्ट शुरू हो जाता है तो इससे बाज़ारों पर इसका असर पड़ेगा और बाज़ार एक बार फिर से टूट सकते हैं। लेकिन अभी उसका अनुमान लगाना भी कठिन है और अभी की स्थिति को देखते चल देखते हुए तो यही लग रहा है कि जो सरसों का भाव है उसमें मंदी की कोई भी संभावना नहीं है। आगे अगर तिलहनों का आयात निर्यात होना शुरू हो जाता है, खाद्यान्न तेलों की डिमांड कम हो जाती है, तो इससे बाज़ार में गिरावट आ सकती है। तो किसान भाइयों, ये थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद। जय किसान।